Hi guys, welcome back to my channel that GlamUp Queen. So guys, आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ एक ऐसी डीआईवाई रेमेडी जिसके यूज़ से आप अपनी स्किन को वाइट एंड ब्राइटन बना सकते हैं, ग्लोइंग बना सकते हैं और स्पॉटलेस बना सकते हैं। इस रेमेडी के पहले यूज़ से आपको आपकी स्किन में फ़र्क देखने को मिलेगा कि आपकी स्किन पर कितना अच्छा ग्लो आया है, साथ ही साथ आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा क्लियर और शाइनी नज़र आएगी। अगर आपकी स्किन में एक्ने पिंपल्स की प्रॉब्लम है, पिगमेंटेशन, टैनिंग हो गई है, साथ ही साथ सर्दियों के मौसम में बहुत लोगों की जो स्किन होती है वो बहुत ही ज़्यादा ड्राई फील करती है, उस पर कोई निखार नहीं होता फेस पर, तो अगर आप चाहते हैं कि सर्दियों के मौसम में भी आपकी जो स्किन है वो बहुत ही ज़्यादा ग्लोइंग नज़र आए, शाइनी नज़र आए, साथ ही साथ आपके स्किन पर ड्राइनेस ना हो, तो आप इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई कीजिए। ये बहुत ही ज़्यादा नेचुरल और इफेक्टिव है। अगर आप इसको यूज़ करोगे तो आपको इस रेमेडी के हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेंगे। तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो कि हमें इस रेमेडी को किस तरीके से बनाना है और किस तरीके से यूज़ करना है। इसको बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी है। सबसे पहले आपको क्या करना है, इसको बनाने के लिए एक क्लीन बोल लेना है जिसमें आपको एक चम्मच व्हीट फ्लोर ऐड करना है, यानी गेहूं का आटा। गेहूं का आटा सबके घर में अवेलेबल होता ही है और ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा है स्किन के लिए। उसके बाद मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ half teaspoon sugar powder. Sugar powder बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, आपकी स्किन को डीपली क्लीन करेगा। अगर आपके घर में चीनी है आप उसको मिक्सी में पीस कर इसका पाउडर बना सकती हैं। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी हाफ टी स्पून ग्राम फ्लोर यानी बेसन। बेसन बहुत ही ज़्यादा अच्छा है आपकी स्किन के लिए। ये आपकी स्किन से दाग धब्बों को तो दूर करेगा ही, साथ ही साथ आपकी स्किन को वाइट एंड ब्राइटन बनाएगा। उसके बाद एक स्मूथ पेस्ट बनाने के लिए मैं यहाँ पर दो चम्मच रॉ मिल्क ऐड करूंगी, यानी कच्चा दूध। कच्चा दूध आपकी स्किन को सॉफ्ट स्मूथ बनाएगा, साथ ही साथ आपकी स्किन को मॉइस्चराइज रखेगा और डीपली क्लीन करेगा। अब आप इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए ताकि सारी चीज़ें एक साथ अच्छे से मिक्स हो जाएं और एक स्मूथ सा क्रीमी पेस्ट तैयार हो जाए जो आपके फेस पर अच्छे से अप्लाई हो सके। तो आप देख सकते हैं कि मेरी डीआईवाई रेमेडी एकदम रेडी हो चुकी है और इसकी कंसिस्टेंसी आपको इसी तरीके की रखनी है, ना ज़्यादा थिक होनी चाहिए और ना ज़्यादा रनी होनी चाहिए, जो आपके फेस पर अच्छे से अप्लाई हो सके। तो गाइज अब हमारी DIY instant skin whitening brightening remedy एकदम रेडी हो चुकी है। अब हमें इसे किस तरीके से यूज़ करना है मैं आपको बताती हूँ। इसको यूज़ करना बहुत ही सिंपल है। जब भी आप अपने फेस पर कोई भी रेमेडी अप्लाई करें तो सबसे पहले अपना फेस अच्छे से वॉश कर लीजिए और उसके बाद आप ब्रश की हेल्प से अपने पूरे फेस पर इस रेमेडी को अच्छे से अप्लाई कर लीजिए। मैंने इसमें जितने भी इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए हैं वो बहुत ही ज़्यादा नेचुरल और इफेक्टिव है। गेहूं का आटा आपकी स्किन के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, स्किन की सारी प्रॉब्लम्स को दूर करेगा। साथ ही साथ शुगर पाउडर, शुगर पाउडर आपकी स्किन को डीपली क्लीन करेगा और ये आपके फेस पर एक स्क्रब का भी काम करेगा।
उसके बाद मैंने इसमें ऐड किया बेसन। बेसन आपकी स्किन से दाग धब्बों को, पिगमेंटेशन, टैनिंग की प्रॉब्लम को दूर करेगा और आपकी स्किन को वाइट एंड ब्राइटन बनाएगा। और मिल्क आपकी स्किन की ड्राइनेस को दूर करेगा, स्किन को मॉइस्चराइज रखेगा। सर्दियों के मौसम में अगर आप चाहते हैं कि आपकी स्किन ग्लोइंग हो जाए तो ये रेमेडी आप ज़रूर ट्राई कीजिए। उसके बाद आपको इस पूरे पैक को अपने फेस पर लगाने के बाद आपको एक से दो मिनट तक अच्छे से अपने फेस की मसाज करनी है। सिर्फ और सिर्फ आप एक से दो मिनट करें। उसके बाद आप इसको सूखने के लिए छोड़ दीजिए और उसके बाद अपना फेस अच्छे से वॉश कर लीजिए। एक से दो मिनट तक मसाज करने से आपकी स्किन की डेड स्किन निकलेगी। डेड स्किन निकलेगी तो आपकी स्किन पर नेचुरल ग्लो आएगा, आपकी स्किन वाइट एंड ब्राइटन और शाइनी हो जाएगी। तो एक से दो मिनट तक अच्छे से मसाज करें और उसके बाद अपने पूरे फेस पैक को अच्छे से सूखने के लिए छोड़ दीजिए। जब अच्छे से सूख जाए तो आप नॉर्मल वाटर से अपना फेस अच्छे से वॉश कर लीजिए। इस रेमेडी के पहले यूज़ से आपको आपकी स्किन में फ़र्क देखने को मिलेगा कि आपकी स्किन कितनी ज़्यादा शाइनी और क्लियर नज़र आ रही है। तो देखिए इस तरीके से मसाज करनी है। तो मैंने यहाँ पर अब अपना फेस अच्छे से वॉश कर लिया और आप देख सकते हैं इसके पहले यूज़ से मेरी स्किन कितनी ज़्यादा क्लियर नज़र आ रही है और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट स्मूथ फील कर रही है। तो आप इस डीआईवाई रेमेडी को ज़रूर ट्राई कीजिए, ये बहुत ही ज़्यादा नेचुरल और इफ़ेक्टिव है। सो गाइस, अगर आपको इस रेमेडी के बेस्ट रिजल्ट चाहिए तो आप इसे वीक में चार से पाँच बार ज़रूर ट्राई कीजिए। आपको मार्केट जाकर, महंगे महंगे पार्लर जाकर अपने फेस पर फेशियल कराने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए, ये आपकी स्किन पर नेचुरल ग्लो लेकर आएगा। साथ ही साथ स्किन की सारी प्रॉब्लम्स तो दूर होंगी ही। अगर आप इसे रेगुलर यूज़ करोगे तो आपकी स्किन की सारी प्रॉब्लम दूर हो जाएगी और सर्दियों के मौसम में आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा नेचुरल और शाइनी हो जाएगी। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक करें और प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। मैं मिलूंगी आपको अगली नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।